नमस्कार दोस्तों, आप सभी को StudentsLife के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। My dear friends, मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी BOARD EXAM की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो my dear friends, आज के इस वीडियो में हम सब बात करने वाले हैं क्या करें परीक्षा से पहले और परीक्षा के दौरान, जिससे कि हम मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से स्वस्थ रहें। सबसे पहली बात हम इसमें ये करेंगे। दूसरी बात हम करेंगे परीक्षा से पहले हम क्या करें और परीक्षा के दौरान हम क्या करें, और याददाश्त के टिप्स यहाँ पे हम सब देखेंगे हमारे फ्रेंड्स। मतलब कि यहाँ पे मुख्य रूप से चार टॉपिक्स पे हम सब बात करने वाले हैं। तो हमारे फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं शारीरिक स्वास्थ्य की। तो हमारे फ्रेंड्स, किसी भी व्यक्ति के लिए शारीरिक स्वास्थ्य बहुत ही बड़ी चीज़ है। हमारे फ्रेंड्स, यदि हमारा शरीर ही स्वस्थ नहीं रह पाएगा तो हम क्या कर पाएंगे। तो इसलिए हमारे फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमें अपने शरीर पे ध्यान देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके लिए दोस्तों आप सुबह में थोड़ा सा योगा कर सकते हैं, टहल सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं या फिर कुछ भी कर सकते हैं जो आपकी अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। दूसरी बात होती है हमारे फ्रेंड्स शारीरिक स्वास्थ्य, यह भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है हमारे फ्रेंड्स। यदि हम शारीरिक स्वास्थ्य हैं और मानसिक स्वास्थ्य नहीं है तो कहीं ना कहीं हमारे लिए अनबैलेंस हो जाती है। इसलिए हमारे फ्रेंड्स हमें मानसिक स्वास्थ्य इसलिए होना ज़रूरी है क्योंकि जब हम एग्जाम हॉल में जाते हैं तो वहाँ कहीं ना कहीं हमें बहुत सारे प्रेशर वहाँ पे बने हुए रहते हैं। या तो पहली बार हम एग्जाम दे रहे थे जिसके कारण, या फिर मतलब तरह तरह की जो बातें होती है उसके कारण। तो हमारे फ्रेंड्स दिमाग की जो कसरत होती है वह किस प्रकार से करनी चाहिए। तो हमारे फ्रेंड्स यदि आप शतरंज खेलना जानते हैं तो आप शतरंज खेल सकते हैं और यह आजकल के युवाओं के लिए बहुत बड़ा अच्छा बात है। दूसरी बात है हमारे फ्रेंड्स कि यदि आप मोबाइल में गेम खेलना जानते हैं, बहुत सारे गेम हैं हमारे फ्रेंड्स जिसमें दिमाग थोड़ा सा ज़्यादा लगे, उस गेम को आप ऐप से डाउनलोड कर लीजिए और उस गेम को खेल सकते हैं। तो हमारे फ्रेंड्स इसमें ज़्यादा टाइम आपको नहीं देना, क्योंकि मोबाइल पे आप ज़्यादा टाइम देंगे हमारे फ्रेंड्स तो यह आपके लिए बहुत ही दिक्कत की बात है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में आपको यह टाइम बर्बाद होगा, वह वापस नहीं आ पाएगा। तो इसलिए हमारे फ्रेंड्स आप जब भी गेम खेलें तो उसके लिए आप उसमें टाइम लिमिट कर दें, जिससे कि हमें पंद्रह मिनट से ज़्यादा इसमें गेम खेलना ही नहीं खेलना, बस सिर्फ दिमाग को क्या करना है, कसरत करवाना, इसके लिए गेम खेलना, उससे ज़्यादा कुछ नहीं खेलना। या तो फिर आप जोड़ घटाव गुना भाग का एक जो डिजिट आता है दोस्तों, उससे भी आप क्या कर सकते हैं, खेल सकते हैं। तीसरी जो बात कर सकते हैं हमारे फ्रेंड्स कि आप कोई कविता याद कर सकते हैं, ठीक है, मुझे दस मिनट में एक कविता याद कर लेना है, ठीक है, और उसे अपने आप बोलना है। यदि आप इस प्रकार के करते हैं हमारे फ्रेंड्स तो कहीं ना कहीं आपका जो दिमागी जो कसरत है दोस्तों बहुत ही अच्छा रह पाएगा। दूसरी बात है हमारे फ्रेंड्स, परीक्षा को लेकर भय बना रहता है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके को जिनको मतलब कि परीक्षा को लेकर डर लगा रहता है, उनके मन में कई तरह के विचार घूमने लगते हैं। वह सोचते हैं काश मैं सभी प्रश्नों का उत्तर दे पाऊंगा या नहीं दे पाऊंगा। वह सोचते हैं काश मैं थोड़ा सा और पढ़ लेता तो अच्छा होता। मतलब कि तरह तरह की जो उनकी बात है वह दिमाग में उनके क्या होता है, रिपीट होने लगती है।
तो हमारे फ्रेंड्स, इन सब बातों से हमें क्या करना है, इन सब बातों के ध्यान में देखते हुए हमें इस पर तैयारी करने की ज़रूरत है। तो हमारे फ्रेंड्स, आपकी तैयारी अच्छी है और हमारे फ्रेंड्स अब इतना टाइम भी नहीं है कि आप उसके लिए बहुत सा कर सके। तो जो होना है जो होगा, अब हमें यह सोचना है कि अब हमें क्या करना है, ठीक है, अब हमें क्या करना है, इस बात पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे फ्रेंड्स परीक्षा की तैयारी पे बात करते हैं, ठीक है। तो परीक्षा की तैयारी के लिए हमारे फ्रेंड्स आपको जो आपका कोर्स है उसे समय रहते पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। यदि आप समय रहते कोर्स को पढ़ लेते हैं हमारे फ्रेंड्स, तो कहीं ना कहीं आप यदि एग्जाम टाइम से एक महीना पहले यदि अपना कोर्स खत्म कर देते हैं तो आपको कहीं ना कहीं एग्जाम टाइम के आते आते आपको रिवीजन की चांसेज मिल जाती है। यदि आप रिवीजन कर लेते हैं हमारे फ्रेंड्स, तो कहने के आप दुगने उत्साह के साथ एग्जाम की तैयारी आपकी हो चुकी है। तो हमारे फ्रेंड्स दूसरी जो बात आती है आपका रिवीजन। हमारे फ्रेंड्स रिवीजन कम से कम आपको एग्जाम के एक दिन पहले तक रिवीजन पूरी तरह से कर लेना चाहिए। आपको अब जितना देर पढ़ना पड़े हमारे फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। अब my dear friends शायद पंद्रह दिन बीस दिन आपके BOARD EXAM की तैयारी के लिए बच रहा है, तो इसमें आपको बारह घंटा सोलह घंटा सत्रह घंटा जितना देर पढ़ना हमारे फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हैं, आप कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। नहीं कि खाना खाना छः घंटे पढ़ना चाहिए, यदि हाँ आप रेगुलरली छः घंटे पढ़ रहे हैं तो अभी आप छः घंटे पढ़ सकते हैं, फिर आपको तो दिक्कत है ही नहीं। अब हमारे फ्रेंड्स इन वक्त पे कहीं ना कहीं यह तनाव बढ़ते जाता है, ठीक है। और तनाव बढ़ना भी स्वाभाविक स्वाभाविक है हमारे फ्रेंड्स, क्योंकि आप अपने जिम्मेदारियों को लेकर क्या है कहीं ना कहीं उत्सुक है, जिसके कारण आप पे जब आपका जो तनाव है वह बढ़ रहा है। यह एक अच्छी बात है हमारे फ्रेंड्स, लेकिन हाँ इससे कहीं ज़्यादा आपका तनाव बढ़ जाए तो फिर दिक्कत की बात है। दिक्कत की बात यह है हमारे फ्रेंड्स, क्योंकि आप जितना भी याद किए होंगे वह कहीं ना कहीं फिर आप क्या कर देंगे, भूलने लगेंगे, तो कहीं ना कहीं यह दिक्कत है। इसके लिए दोस्तों आपको दिमाग को क्या करना, शांत रखना है। हमारे फ्रेंड्स दिमाग को शांत रखने के लिए बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो बताते हैं कि कभी-कभी आपको क्या करना है, किसी व्यक्ति को मतलब कि म्यूजिक सुनने से, गाना सुनने से भी उनको क्या मिलती है, दिमाग को शांति मिलती है। किसी व्यक्ति को आप सुनते हो कि नहाने से उनको दिमाग की शांति मिलती है। जैसे खिलाड़ी थे my dear friends, आप हमको याद है बी बी एस लक्ष्मण, वह अपने इंटरव्यू में कहे थे कि जब हम मैच खेलने जाते हैं तो उससे पहले हम बहुत नहाते थे, मतलब कि जितना नहाना है नहा लो, उसके बाद हम मैच खेलते थे तो बहुत ही दिमाग शांत होकर मैच खेलते थे। तो कहने का यह भी बात आपके ऊपर फिट बैठ सकती है। दूसरी बात होती है हमारे फ्रेंड्स कि आपको बहुत से ऐसे लोग होते हैं वो सोचते हैं कि मुझे व्यायाम करने से शांति मिलती है, तो आप व्यायाम कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों आपको दिमाग शांत करने के लिए जो कुछ भी मिले उसे आप क्या कीजिए, कर लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे फ्रेंड्स एग्जाम सेंटर पे आप थोड़ा सा पहले जाए हमारे फ्रेंड्स, एग्जाम सेंटर पे पहले जाए, ये तो सबसे पहली बात होगी हमारे फ्रेंड्स। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है हमारे फ्रेंड्स, आप अपना एग्जाम सेंटर, ठीक है, आप अपना एग्जाम सेंटर एक दिन पहले जाकर देख लें कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ है और उसका जाने का जो रास्ता है वह किस प्रकार से है, ठीक है। कहीं ना कहीं दोस्तों कि जब एग्जाम होती है तो वहाँ पे जो भीड़ है वह बहुत सा जमा होने लगती है और यदि आप एग्ज़ाम सेंटर को नहीं देखें, यदि आप फिर टाइम से थोड़ा सा यदि पहले पहुँचते हैं हमारे फ्रेंड्स, या फिर मतलब कि आपको जाने में थोड़ा लेट हो जाता है, तो कहीं ना कहीं आप हड़बड़ी हो जाती है, आपके अंदर हो जाती है, और फिर आप एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं और बैठते हैं तुरंत, तो कहीं ना कहीं आपको आराम करने के लिए जगह नहीं मिल पाती, इससे भी आपको टेंशन हो सकता है। इसलिए हमारे फ्रेंड्स आप पहले सबसे पहली बात एकदम एग्ज़ाम सेंटर जो जहाँ पे आपका है उसे आप जाकर ज़रूर देख लें। दूसरी बात है हमारे फ्रेंड्स कि परीक्षा के नियमों का ध्यान, जो नियम दिया गया है उसे आप ध्यान से पढ़ लें कि परीक्षा में हमें किस किस नियम को हमें पालन करना है। खासकर हमारे फ्रेंड्स कभी अब कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो इसके लेकर कहीं ना कहीं सरकार गाइडेंस दे रही है, तो इस बात को आप थोड़ा सा विशेष रूप से ध्यान दें। दूसरी बात है हमारे फ्रेंड्स की परीक्षा से पहले की जो रात होती है, परीक्षा से पहले की जो रात होती है उस रात को आप पूरी नींद लेकर सोएं। मतलब कि हो सके तो आप दस घंटा भी सो सकते हैं, आठ घंटा, मतलब जितना जल्दी हो सके हमारे फ्रेंड्स जितना जल्दी सो जाए, जितना सुबह हो सके, ठीक है, उतना सुबह आप उठ जाए और आप मतलब कि थोड़ा सा बहुत पढ़ लें, मतलब ज़्यादा देर नहीं पढ़ना, मतलब थोड़ा बहुत देखना हो तो देख सकते हैं, नहीं तो भी आप नहीं भी देख सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते, और उसके बाद आप निकल जाए। अब बात है हमारे फ्रेंड्स परीक्षा के दौरान, ठीक है, परीक्षा के दौरान जब आप सेंटर में हेलते हैं हमारे फ्रेंड्स, वहाँ पे आपको क्या होती है ना कि मुझे कुछ नहीं आता है, मतलब कहीं ना कहीं आपके मन विचार में चलता रहता है मुझे कुछ नहीं आता है, काश मैं कुछ और पढ़ लेता, मतलब ऐसा पढ़ लेता वैसा पढ़ लेता, मतलब कि तरह तरह की आपकी बातें कहीं ना कहीं दिमाग में घूर रही होती है। यदि आप निगेटिविटी को ज़्यादा लगे हमारे फ्रेंड्स तो यह एग्जाम आपके लिए समझ गया, आपको बचाने वाला फिर कोई नहीं है। इसलिए हमारे फ्रेंड्स वहाँ आपको यह सोचना है मुझे कुछ नहीं आता के जगह पे सोचना है आपको मुझे सब कुछ आता है, ठीक है, मुझे कुछ नहीं आता के जगह पे क्या सोचना, मुझे सब कुछ आता है, जो भी प्रश्न आएगा मैं सभी प्रश्नों का उत्तर दे दूंगा, मतलब बिंदास, मतलब पूरा एकदम अपने आप से कहना। यदि आप जितना आप इस बात को सोचेंगे हमारे फ्रेंड्स, क्योंकि यह बात पॉजिटिव है, इसके पीछे एक लॉजिक है हमारे फ्रेंड्स। यदि आप जिस दिन पढ़ने की इच्छा नहीं होती है उस दिन सोचते कि चलो भाई सो जाते हैं, कल पढ़ लेंगे क्या दिक्कत है, तो उस समय आपका दिमाग क्या करता है, हाँ सो जाओ कोई दिक्कत नहीं है, सो जाओ आराम से सो जाओ। और फिर यह प्रक्रिया आपको चलती रहती है और आपका टाइम वेस्ट हो जाता है, फिर आपको पता भी नहीं चलता क्या मेरे साथ हुआ है। तो कहना यह कहना घटना फिर भी आपको साथ हो जाए, इसलिए हमें क्या करना है, इस घटना को दोबारा नहीं करना है। फिर हमें सोचना है कि नहीं मुझे एग्ज़ाम पास करना है, मुझे यह नहीं सोचना है कि मुझे कुछ नहीं आता, मुझे सोचना है कि मुझे सब कुछ आता है, ठीक है। ये तो बात हो गई हमारे फ्रेंड्स। अब हम सब कहते हैं परीक्षा से पहले, परीक्षा से पहले सेंटर पर क्यों पहुंचना चाहिए। हमारे फ्रेंड्स परीक्षा से यदि आप पहले पहुंचते हैं हमारे फ्रेंड्स तो सेंटर पे, तो वहाँ पे आपको क्या होती है कि आप थोड़ा सा आपको आराम मिल जाती है, रिलैक्स मिल जाती है। आप यहाँ पे वातावरण को देख लेते हैं और आपके जो पास जो हड़बड़ी है वह पूरी तरह से बिल्कुल फ्री हो जाते हैं और आपको लगता है कि आप एग्जाम में हम जाकर बैठ सकते हैं। और जब भी आप एग्जाम में my dear friend जाए तो हॉल सेंटर में दस या पंद्रह मिनट पहले बैठ जाएँ। वहाँ पे जाके बैठने के बाद my dear friends अपना सीट देख लें कि अच्छी तरह से मेरा सीट कहाँ पे है, चारों पट्टी देख लें, ठीक है। और उसके बाद सीट पे एकदम नाइन्टी डिग्री कोण लगा कर बैठ जाए और फिर जब तक आपका प्रश्न पत्र नहीं आता तब तक आप गहरी सांस ले सकते हैं, जैसे गहरी सांस लेने से होगा हमारे फ्रेंड्स आपका जो मतलब दिमाग का जो कंसंट्रेशन पावर है, फोकस वो आपका बढ़ेगा, आपको कुछ ना कुछ रिलैक्स मिलेगा दोस्तों। और आपका जो याद है वह कहीं आप कुछ प्रश्न को भुला रहे हैं दोस्तों तो उस प्रश्न को भी आपको याद आने की संभावना ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाती है। यह कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है हमारे फ्रेंड्स। और इससे जो होती है दोस्तों कि आपके पास जो घबराहट है एग्जाम को लेकर बहुत दूर हो जाएगा आपको, ठीक है। और आपको 90 डिग्री में बैठना है हमारे फ्रेंड्स, नहीं कि ऐसे बैठेंगे ऐसे बैठेंगे कभी ऐसे बैठे, इस सब आपको नहीं करना, बस बैठना तो सीधा से बैठना है, ठीक है, जिससे कि आपको लगे कि आप एक अच्छे स्टूडेंट्स हैं। दूसरी बात वहाँ पे देखेंगे हमारे फ्रेंड्स, वहाँ पे आपके पास दीवार होगा और दीवार पे दोस्तों, दीवार पे कहीं ना कहीं कुछ लिखा हुआ रहता है, हर एक हॉल में, एग्जाम हॉल में लिखा हुआ रहता है, शायद नहीं भी लिखा रहे तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा स्पेस देख लेना है, जितना दूर मतलब थोड़ा जगह सा स्पेस देख लेना, एक बित्ता लंबाई एक बित्ता चौड़ाई का नाप के देख लेना है। और वहाँ पे आपको सिर्फ टक लगा के देखना है, मतलब एक टक बस देख रहे हैं तो देख रहे हैं दीवार को। ऐसा करने से हमारे फ्रेंड्स आपका जो फोकस है, आपका जो अंदर से जो एनर्जी है वह कहने का एक जगह स्थिर होने की कोशिश करेगा और आप एग्जाम में अच्छा, बहुत अच्छा कर पाएंगे my dear friends, ठीक है। दूसरी बात है my dear friends कि आप हमेशा सकारात्मक बातें को दोहराते रहें, ठीक है। अपने जहाँ पे बैठे हैं उस समय आपको यह सोचना है, जिस समय व्यायाम कर रहे हैं या फिर बैठे हुए एग्जाम को लेकर, वहाँ पे आपको यह सोचना है कि मैं इस एग्ज़ाम को पास कर जाऊँगा, ठीक है, मैं इस एग्ज़ाम को पास कर जाऊँगा, ठीक है। यह परीक्षा मेरे लिए बहुत ही आसान है, यह परीक्षा मेरे लिए बहुत ही आसान है, मैं सभी प्रश्न पत्रों का उत्तर जानता हूँ, मैं सभी प्रश्न पत्रों का उत्तर जानता हूँ। मतलब आप इस तरह के पॉजिटिव बातों को बातों का यदि आप दोहराते हैं my friends तो यह आपके अंदर से अलग तरह का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपके अंदर से एक अलग तरह का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप उस एग्जाम को लेकर जो डर है, भय है, वह मतलब कि मुक्त हो जाएंगे। और आप जब भी प्रश्न को देखेंगे हमारे फ्रेंड्स लगेगा कि नहीं मुझे यह आ रहा है, नहीं यह मुझे आ रहा है, मतलब थोड़ा सा भी आपको कहने का कंक्लूजन मिलेगा हमारे फ्रेंड्स, आप उस प्रश्न को बना सकते हैं। और जब आपको थोड़ा सा भी हिंट मिल जाता है हमारे फ्रेंड्स तो आप तो फिर पूरा एग्जाम को ही क्लियर कर जाएगा, फिर दिक्कत की क्या बात है। तो यह काम आपको करना है हमारे फ्रेंड्स, ठीक है। और हमारे फ्रेंड्स एक बात आप याद ध्यान दीजिएगा कि प्रश्न पत्र मिलता है हमारे से पंद्रह मिनट पढ़ने के लिए, उस टाइम को आप गवाइएगा मत my dear friends. उस समय आपको क्या करना, पंद्रह मिनट में पूरी प्रश्न को जितना भी आपको प्रश्न में पत्र में है सभी प्रश्नों को धीरे धीरे देख लेना है पंद्रह मिनट के अंदर। इससे आपको फ़ायदा यह होगा हमारे फ्रेंड्स कि आपको कौन सा प्रश्न आ रहा है, कौन सा प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, कौन सा प्रश्न आपको ईजी अभी लग रहा है, कौन सा प्रश्न अभी को हार्ड लग रहा है। तो उसमें आप जो जो प्रश्न आपको आ रहा है उसमें आपको क्या करना है, टिक लगाते जाना है। और जैसे पंद्रह मिनट खत्म होगा आप उस प्रश्न को बनाना चालू कर दें, ठीक है। उस प्रश्न पत्र को क्या करना, बनाना चालू करेंगे। जो जो आप टिक लगाए हैं उसे आप जल्दी से बना लेंगे। इससे आपको क्या होगा कि टाइम मैनेजमेंट टाइम मिल जाएगा, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट में आपको बहुत टाइम मिल जाएगा। मतलब कि दोस्तों जो प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, जो प्रश्न पत्र आपको नहीं आ रहा, उसमें आप थोड़ा सा रिलेटेड करने की कोशिश कीजिए कि इस प्रश्न पत्र से ऐसा कोई प्रश्न है जिसने मैं अभी बनाया है, या फिर अपने दिमाग को थोड़ा सा क्या कीजिए, मतलब पीछे की ओर ले जाइए।
और सोचिए कि मैं कोई ऐसा प्रश्न पत्र है जहाँ मैं इस प्रश्न को बना सकता हूँ। यदि ऐसा मिलता है हमारे फ्रेंड्स तो आप उस प्रश्न को आपको उत्तर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप कुछ रिलेटेड कर सकते हैं। यदि आपको फिर भी लगे हमारे फ्रेंड्स कि मुझे प्रश्न पत्र अब नहीं आ रहा है, अब इससे बात ज़्यादा नहीं बनेगा, तो आपको फिर वही करना है। बस क्या करना है, या तो फिर आपको आ रहा है आप उसे भुला रहे हैं तो आपको थोड़ा सा फिर गहरी सांस लेना है दो तीन मिनट, और उसके बाद फिर पॉजिटिव सोचना है और फिर आपको याद करना है, रिकॉल करना है। फिर आपको दोबारा कुछ ना कुछ प्रश्न का उत्तर मुझे विश्वास है कि आपको मिल जाएगा। और यदि आप इस प्रकार से काम करते हैं हमारे फ्रेंड्स तो मुझे आशा है कि यह प्रश्न आप अच्छे मार्क्स से पास होकर जरूर आइएगा। हमारे फ्रेंड्स यह वीडियो आप सभी को ऐसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि हमारे फ्रेंड्स यदि आप StudentsLife के यूट्यूब चैनल पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। इसमें जितनी भी बात बताई गई हमारे फ्रेंड्स आप उस बात को नोट डाउन कर पूरी तरह से पालन करें। मुझे विश्वास है दोस्तों कि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स पास होकर जरूर आएगा। तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और ढेर सारा प्यार। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। और फिर एक नए वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी। यदि आपका किसी प्रकार का प्रश्न हमारे फ्रेंड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, उस प्रश्न का उत्तर हो सकता है हमारे फ्रेंड्स हम जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करेंगे। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद एवं शुक्रिया। Best of luck.